नमस्कार, मैं HIMANSHU और आप देख रहे हैं टारगेट विथ HIMANSHU। परिषदीय स्कूल पिछले कई महीनों से कोविड 19 की वजह से बंद चल रहे हैं। शिक्षकों को जाना होता है, लेकिन विद्यार्थी स्कूल फिलहाल नहीं दिखाई दे रहे हैं और विद्यार्थियों के न रहने से विद्यालय भी अच्छा नहीं लगता है। शासन की ओर से अब परिषदीय विद्यालयों को खोलने की तैयारी की जा रही है। कोविड 19 की जो परिस्थितियाँ हैं वो भी पहले से अब काफ़ी बेहतर हैं, सुधार है। मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया है कि जो वर्तमान परिस्थितियाँ हैं उसका आकलन करते हुए सितंबर में 50 प्रतिशत एफिशिएंसी के साथ विद्यालयों को खोला जाए। मैंने पहले ही कहा है कि विद्यालय खुल रहे हैं, यहाँ विद्यालय खुलने का मतलब बच्चों की बच्चों की उपस्थिति से है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वर्तमान समय में भौतिक रूप से जो वातावरण तैयार होता है विद्यालयों में वो नहीं हो पा रहा है। हालाँकि शासन अलग अलग प्रकार से सोशल नेटवर्किंग साइट से, दूरदर्शन के माध्यम से स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन जो कक्षा में बैठकर पढ़ाने का जो सिस्टम है उसकी तुलना में ये चीज़ें नाकाफ़ी हैं। विभाग को निर्देश दिया गया है, जल्द ही समीक्षा करके यह निर्णय ले लिया जाएगा। उम्मीद है कि सितंबर के मतलब शुरुआत यानी पहले सितंबर से ही या उसी के आसपास से विद्यालय खोल दिए जाएँगे बच्चों के लिए भी। ठीक है। दूसरी प्रमुख बात कोविड 19 की इंजेक्शन को लेकर के है, क्योंकि कुछ ज़िलों में बीएसए का आदेश आ चुका है कि जिन शिक्षकों ने या जो भी परिषदीय कर्मचारी हैं, अन्य कर्मचारी की भी मैं बात कर रहा हूँ, सभी को वैक्सीनेशन लगवाना अनिवार्य है। अगर ये नहीं लगवाते हैं तो इनके माह अगस्त का वेतन रोक दिया जाए। फिलहाल दो तीन जिलों के बीएसए के आदेश को आपने देखा, कल बलिया का भी आदेश आया, जिसके बाद यह अनिवार्य हो गया है सरकारी कर्मचारियों के लिए, शिक्षकों के लिए भी, अन्यथा वेतन रुक जाएगा तो आपके लिए समस्या हो जाएगी। तो आप देख रहे हैं कि इस समय ब्लॉक में जो हॉस्पिटल है गवर्नमेंट, वहाँ पर भी काफ़ी भीड़ लग रही है। गांव में पहले कैंप की तरह लगाया जाता था, अभी वर्तमान समय में फ़िलहाल इतनी ज़्यादा भीड़ ब्लॉक में अपने हो रही है या जो जिला चिकित्सालय वहाँ पर भी हो रही है कि समस्या हो जा रहा है। तो अब धीरे धीरे भीड़ और ही बढ़ जाएगी, तो इससे बेहतर है कि आप जल्द से जल्द वैक्सीनेशन करवा लें, ताकि ऐसी कोई अनहोनी ना हो कि आपका वेतन रुके, इस प्रकार की चीज़ें ना हो। ठीक है, ये स्पष्ट आदेश है बीएसए का, इसमें कोई दुविधा नहीं है। बीएसए ने आदेश किया है कि जिन शिक्षकों के 30 अगस्त तक वैक्सीनेशन कार्य पूर्ण नहीं होते उनका वेतन माह अगस्त का रोक दिया जाए। ठीक है, आज बैठक हुई है कोविड कोचिंग संस्थानों को लेकर भी यहाँ पर एक आदेश मुख्यमंत्री की कैबिनेट की ओर से लिया गया है कि अब ये 50 प्रतिशत एफिशिएंसी के साथ खोले जा सकते हैं। पिछले कई समय से कोचिंग भी बंद किए गए थे, तो बढ़िया है। हालांकि टीईटी की परीक्षा को लेकर अभी कोई नया आदेश नहीं आया है। आप सभी जानते हैं टीईटी परीक्षा का मतलब अगली भर्ती जो आने वाली है, उसका पहला कदम है। जैसे ही टीईटी परीक्षा आयोजित होती है, उसके बाद विभाग इस बात को जान रहा है कि नई भर्ती का भी प्रस्ताव बनाना पड़ेगा, इसलिए शायद टीईटी की परीक्षा में देरी हो रहा है, लेकिन अभ्यर्थियों के प्रयास के फलस्वरूप यह उम्मीद है कि अक्टूबर में ही परीक्षा आयोजित कराई जाएगी टीईटी की। हालाँकि इस पर अभी कैबिनेट का अप्रूवल नहीं मिला है। जब तक कैबिनेट अपना अप्रूवल नहीं देता है, तब तक कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। हालाँकि पहले टीईटी परीक्षा दिसंबर में कराए जाने का प्रस्ताव था, लेकिन अब इसे अक्टूबर में कराए जाने का प्रस्ताव है। जब टीईटी परीक्षा हो जाएगी, उसके बाद फिर नई शिक्षक भर्ती जो सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा सरकार ने दिया है, मैंने आपको बार बार कहा है, इक्यावन हज़ार से अधिक पदों के रिक्त होने का, फिर उसकी बारी आएगी। अभ्यर्थी प्रयास करेंगे कि उस पर भी सरकार अपना कोई निर्णय ले। रही बात बीटीसी की तो आप देख रहे हैं कि दो लाख से ऊपर, ढाई लाख के आसपास पद थे और डेढ़ लाख के आसपास ही आवेदन हुए हैं। यानी कि बीटीसी करने वालों की संख्या काफ़ी घट गई है। और ये आप एक कारण यह है कि बीएड अभ्यर्थियों को भी मौका प्राइमरी में मिल रहा है, इसलिए बीटीसी में इंटरेस्ट लोग कम दिखा रहे हैं, जो कि कहीं ना कहीं ये मतलब एक जो पूरा बीटीसी कोर्स है, जिसको आप डीएलएड के नाम से जानते हैं, बीएड के एंट्री के बाद काफ़ी हद तक पूरे इसके अस्तित्व पर ही संकट सा आ गया है। आप समझ लीजिए एक लाख सीटें खाली जाएँगी, ठीक है, ये भी एक सोचने वाली बात है। शिक्षक भर्ती की तैयारी, जो भी शिक्षक बनना चाहता है वो बीएड ही करना बेहतर समझ रहा है, क्योंकि उसके पास उच्चतर कक्षाओं में पढ़ाने के भी विकल्प मौजूद रहेंगे। फिलहाल कुछ महत्वपूर्ण यही जानकारी आपको देनी थी, जुड़े रहें। धन्यवाद।